आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करते हैं Facebook rights Manager rejected के बारे में। अगर आप लोगों ने Facebook rights Manager के लिए अप्लाई किया है और आपका भी Rights Manager application reject हुआ है, आपके Facebook Page पर भी Rights Manager अप्रूव नहीं हुआ, जब आप लोगों ने Facebook rights Manager के लिए अप्लाई किया था और आपको Facebook की तरफ से कुछ इस तरह से ईमेल आए हैं जो कि आप लोग साइड पर देखते हैं, we want to let you know that your page can not be approved for rights manager at this time because we are unable to confirm that you own or have the rights manager exclusively owned content. For more information about eligible content, please visit our help center. If you think this is a mistake or would like to provide additional information, please respond to this email with more details about your page rights or the content you want to protect. यहाँ पर आपको Facebook कहते हैं कि हमने आपके Facebook Page का जायज़ा लिया, हमने ये कंफर्म कर दिया कि ये आपका ओरिजिनल कंटेंट नहीं है और इस वक्त हम आपको Rights Manager अप्रूव नहीं कर सकते। यहाँ पर नीचे कहते हैं कि आप मोर इंफॉर्मेशन के लिए नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके Rights Manager के बारे में आप जो है ना फुल इंफॉर्मेशन हासिल करें। इसके बाद यहाँ पर नीचे है कि अगर आपके जहन में ये है कि Facebook ने मिस्टेकनली हमारा जो Rights Manager एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट किया है, तो आप नीचे जो है ना इस ईमेल का रिप्लाई दे दे और हमें जो है ना मज़ीद इंफॉर्मेशन से आगाह कीजिए। लेकिन अगर आप लोग Facebook को ईमेल भी करें तो फिर भी Facebook आपका जो Rights Manager है वो अप्रूव नहीं कर सकते, फिर भी Facebook आपको सॉरी करते हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को ये बताने वाला हूँ कि अगर आप लोगों को ये मसला आ जाए तो आपने इसको दो मिनट के अंदर किस तरह सॉल्व करना है, आप लोगों ने किस तरह अपने Facebook Page के ऊपर Rights Manager को हासिल करना है। तो सबसे पहले मेन बात यह है कि अगर आप लोग Facebook पर Rights Manager अप्रूव करना चाहते हैं, आप लोग Rights Manager हासिल करना चाहते हैं, तो इसके लिए सौ परसेंट ओरिजिनल वीडियो चाहिए। अगर आपके Facebook Page के अंदर सौ परसेंट ओरिजिनल वीडियोज़ नहीं है तो Facebook आपके एप्लीकेशन को रिजेक्ट करते हैं, Facebook आपके एप्लीकेशन को अप्रूव नहीं कर सकते। तो सबसे पहले मेन बात यह है कि आपका ओरिजिनल वीडियो चाहिए। अब बहुत ज़्यादा लोगों के वीडियोस बिल्कुल ओरिजिनल है, सौ परसेंट ओरिजिनल वीडियोज़ है, लेकिन फिर भी Facebook इसका Rights Manager एक्सेप्ट नहीं कर सकते, वो डिसअप्रूव करते हैं, वो रिजेक्ट करते हैं। इस तरह ईमेल Facebook की तरफ से आते हैं जो कि मैंने आप लोगों को यहाँ साइड पर दिखाया। तो इसी दौरान आपने क्या करना है कि आपका वीडियोस भी ओरिजिनल है और आपको राइट्स नहीं मिलते। तो दोस्तों Rights Manager बहुत ज़्यादा लोगों का रिजेक्ट होते हैं, लेकिन आपने टेंशन नहीं लेना, आपने डायरेक्ट दूसरे मरतबा ट्राई करना है। अब यहाँ पर लोग कहते हैं कि हम डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर सकते। आप क्यों नहीं कर सकते डायरेक्ट अप्लाई? आप लोग अपने Facebook Page के अंदर तीन चार आईडी एडमिन बनाए। मैंने खुद एक Page के लिए अप्लाई किया था, एक मरतबा मैंने अप्लाई किया वो रिजेक्ट हुआ, दूसरे मरतबा मैंने अप्लाई किया वो रिजेक्ट हुआ, तीसरे मरतबा मैंने अप्लाई किया वो रिजेक्ट हुआ, फिर चौथी मरतबा जब मैंने अप्लाई किया तो वो अप्रूव हुआ। कैसे अप्रूव हुआ? मैंने रफ्ता रफ्ता एक एक आईडी को चेंज कर दिया। पहला जो एडमिन आईडी से मैंने अप्लाई किया था, फिर मैंने इसको चेंज कर दिया और दूसरे एडमिन आईडी से मैंने अप्लाई कर दिया। इसी तरह आप लोगों ने भी करना है। जब आप लोग एक आईडी से अप्लाई करें वो रिजेक्ट हो जाए तो इसके बाद आपने दूसरे आईडी से अप्लाई करना है।
दूसरे आईडी से आप लोग डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कोई भी जो ना डेज नहीं है कि आप इतना डेज वेट करें आप तब अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये पाबंदी वहाँ पर नहीं है, आपने दूसरे आईडी से डायरेक्ट अप्लाई करना है। लेकिन एक बात बिल्कुल ध्यान से सुने कि इसमें आप लोगों ने एक चेंजेस करना है। जब आप लोग एप्लीकेशन के अंदर वीडियोस का लिंक भेजते हैं तो आपने वीडियोस को चेंज करना है। पहले जिस वीडियो का आपने लिंक भेजा था फिर आप लोग उसी को चेंज करके दूसरे वीडियोस का लिंक आप लोग यहाँ पर ऐड करें, तो फिर हो सकता है कि आपका एप्लीकेशन जल्दी जो है ना अप्रूव हो जाए। दूसरा मेन बात यह है कि अक्सर जब लोग अप्लाई करें तो वो इसको लेट रिप्लाई करते हैं। जब मैंने पहले मरतबा अपने Page के लिए अप्लाई किया था तो इसमें तकरीबन 25 दिन बाद Facebook ने मुझे ईमेल की कि आपका जो Rights Manager एप्लीकेशन है वो हमने अप्रूव कर दिया। यहाँ पर देखो साइड पर आप लोग देखते हैं, ये पे दी देखो, you have approved to use rights manager for Kumrat Vines to get started open the rights manager tab in creator studio. यहाँ पर देखो Facebook की तरफ से आपको कुछ इस तरह से ईमेल आते हैं जब आपका Rights Manager अप्रूव हो जाए। तो अप्रूव करने का यही सिंपल तरीका है कि आपका 100% ओरिजिनल वीडियो चाहिए। दूसरा बात यह है कि बहुत कम लोगों का Rights Manager पहले एप्लीकेशन से अप्रूव होते हैं। पहले एप्लीकेशन से Rights Manager हासिल करना बहुत मुश्किल है। आप लोगों ने 2-3 मरतबा अप्लाई करना है। और मेन बात यह है कि आप लोगों ने आईडी को चेंज करना है। एक एडमिन आईडी से रिजेक्ट हुआ तो आप दूसरे एडमिन आईडी से ट्राई करें, तीसरे एडमिन आईडी से ट्राई करें, तो इंशाल्लाह आपका Rights Manager बहुत जल्दी अप्रूव हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आप लोगों का वीडियो ओरिजिनल नहीं है और आप ट्राई करते हैं तो अपना टाइम वेस्ट मत करें। ये सिर्फ ओरिजिनल वीडियोस पर मिलते हैं और ओरिजिनल वीडियोस के बगैर Facebook की किसी को नहीं देते। तो आप लोगों ने अपने Facebook Page के अंदर ओरिजिनल वीडियोस को अपलोड करना है, तो तब Facebook आपके Facebook Page के ऊपर Rights Manager को अप्रूव करते हैं। अगर फिर भी आप लोगों के जहन में कोई क्वेश्चन है Facebook Rights Manager के बारे में तो आप लोग इस वीडियो पर कमेंट्स करें, आप लोग कमेंट्स में भी पूछ सकते हैं। और अगर आप लोग मेरे साथ कंटेक्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Instagram का लिंक है, मेरा Facebook का लिंक है, आप लोग मेरे साथ Instagram पर कंटेक्ट करें, Facebook पर कंटेक्ट करें, इंशाल्लाह मैं आप लोगों को बिल्कुल फ्री में गाइड करता हूँ। तो मेरा उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई। अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, thanks for watching.